बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome to back my channel Nabila online boutique में खुश आमदीद कहती हूँ। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत सर्दियों का जिस तरह के खद्दर का कपड़ा होता है उस तरह का ये देखें कपड़ा लेके आई हूँ। ये बिल्कुल गर्म कपड़ा है, तो इस पर मैं आपको फ्रॉक बनाने का और neck design बनाने का तरीका बताऊंगी। जिन मेरी बहनों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ये सबसे पहले मैंने फ्रंट बॉडी का कपड़ा उतार कर रखा हुआ है। इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने तकरीबन 20 इंच ली है, जो कि मुझे सिर्फ और सिर्फ 16 इंच चाहिए। तो मैंने 4 इंच इजाफी ली है जो कि मैंने पिंटक्स बनानी है। और इसकी चौड़ाई यानी कि विथ वो मैंने ली है 10 इंच, जो कि मुझे तैयार 8 इंच चाहिए। वो कटिंग वगैरह में सारा कपड़ा पूरा हो जाएगा। फिर इसी के मुताबिक हम बैक की कटिंग कर लेंगे। और ये मैंने नीचे वाली घघरी भी उतार कर रखी हुई है। ये मैं तकरीबन 3 साल की बच्ची का बना रही हूँ। मैंने एक बड़े अर्ज का कपड़ा लिया है जो कि 1 मीटर से थोड़ा सा इजाफी था, तो ये 3 साल की बच्ची का इजीली बन जाएगा। घघरी की चौड़ाई जो है वो मैंने 34 इंच ली है और इसकी लंबाई जो है वो मैंने कितनी ली है वो मैं आपको बताती हूँ। वो मैंने तकरीबन 17 इंच ली है, जो कि तैयार होकर हमें 16 इंच चाहिए। 16 इंच घघरी तैयार होकर रह जाएगी, 8 इंच बॉडी, तो तकरीबन 24 इंच हमें फ्रॉक की लेंथ चाहिए। सबसे हमने पहले बॉडी की फ्रंट साइड ले लेनी है। इसको हमने इस तरह से फोल्ड कर लेना है। दरमियान से हमने तकरीबन सिर्फ 2 इंच जगह छोड़कर पिंटक्स बनानी है। 1 इंच इस साइड पर हम छोड़ेंगे और 1 इंच दूसरी साइड पर, और इधर हम 1 इंच पर मार्किंग कर लेंगे यहाँ पे, और इस साइड पर भी हम 1 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। ये देखिए 1 इंच हमने इधर और 1 इंच इधर छोड़कर यहाँ से हमने पिंटक्स बनानी स्टार्ट करनी है। इस साइड को बनाते जाना। ये देखें यहाँ से अब हम पिंटक्स बनाना स्टार्ट करेंगे। ये बिल्कुल इसके बराबर मैंने नीचे भी 1 इंच पर मार्किंग कर ली है। यहाँ से मैं पकड़ूंगी और इधर से पकड़ूंगी और एक पिंटक्स बना लूंगी। ये देखें अब हम बिल्कुल इसके साथ दूसरी पिंटक्स बना देंगे। एक सूत्र या 2 सूत्र जगह छोड़कर दरमियान में इस तरह से बनाते जाना है।
ये देखें, एक साइड पर हमने पिनटेक्स बना ली है। इसी तरह से अब हम दूसरी साइड पर भी बना लेंगे। इधर से स्टार्ट करेंगे और इधर को बनाते जाएंगे। ये जो बैक साइड है यहाँ से हम इधर दरमियान से कटिंग कर देंगे, इधर हम जिप लगा लेंगे। अब हमने जो neck design बनाना है वो मैं आपको बताती हूँ। ये देखें व्यूअर्स, ये मेरे पास ब्लैक कलर का कपड़ा है जो कि मैंने इसकी फ्रिल नेक पर लगानी है। मैंने इसकी चौड़ाई तकरीबन 4 इंच ली है, तो लेंथ हमें जितनी चाहिए हम उतनी लेंगे क्योंकि हमने इसमें प्लेट्स बनानी है हाथ से, तो वो हम ज़्यादा बनाएंगे। अब हम इसको निचली साइड से फोल्ड कर लेंगे बिल्कुल बारीक बारीक। आप इधर पाइपिंग करना चाहें फ्रिल के एंड पे तो पाइपिंग भी कर सकते हैं। ये देखें, अब ये जो हमारे पास फ्रिल है हम इसको यहाँ से स्टार्ट करेंगे बैक वाली साइड से और इस तरह से लगाते जाएंगे। साथ साथ ही हम प्लेट्स बनाएंगे। आप अगर पहले प्लेट्स बना के रखना चाहें तो भी रख सकते हैं कच्चा करके। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे इस तरह से। फ्रिल जितनी चौड़ी होगी यानी कि इसकी विड्थ ज़्यादा होगी इतनी ही खूबसूरत लगेगी। बिल्कुल बारीक बारीक सी प्लेट्स बनाते जाना है इस तरह से। इस तरह से करते जाना है, बहुत ही आसानी से बन जाएंगी। ये देखें, ये हमारी फ्रिल लग चुकी है। अब मेरे पास ये जो छोटी फ्रिल हमने लगानी है, ये मैंने तकरीबन 2 इंच कपड़ा लिया है, ये देखें, और इसको हमने इस तरह से फोल्ड कर लिया तो ये 1 इंच रह गया। इसको अब हम इधर लगाएंगे यहाँ पे। तो इसको हम पहले कच्चा कर लेंगे क्योंकि बहुत आसानी से और सफाई से लगेगी।
ये देखें, ये अब हमने फ्रिल तैयार कर ली है। अब हम इसको इधर रखकर सीधी साइड पर लगा लेंगे। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, इस तरह से रखकर हम सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखें, अब 1 इंच के करीब मैंने एक रेब में पट्टी ली है। इसको हम इधर रखकर लगाएंगे। यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। ये देखें, अब हम इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे इस तरह से, और ये वाली जो हमारी फ्रिल होगी इस तरह से खड़ी हो जाएगी। पहले हम इधर छोटे छोटे नोचेस लगा लेंगे ताकि सिलवट वगैरह ना आए और फोल्डिंग में आसानी हो। ये देखें, इस तरह से हम इसको फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। ये देखें, अब हमारा neck design जो है वो तैयार हो गया है। अब हमने पीछे जो जिप लगानी है और इस चीज़ को कवर करना है, मैं वो आपको प्रॉपर तरीका बताती हूँ। अब हम बैक के यहाँ से स्टार्ट करेंगे कपड़ा लगाना और फुल इस तरह से लगा लेंगे। और यहाँ से हम 1/2 इंच के बराबर थोड़ा सा ज़ाफी रखेंगे ताकि फोल्डिंग के साथ अच्छे से हो जाए। इस तरह से इस फ्रिल को भी हमने इसमें कवर कर लेना है। ये देखें, दोनों साइडों पर मैंने कपड़ा लगा लिया है। अब हम इसको इस तरह से अच्छे से फोल्ड करेंगे, इस तरह से करके अंदर को हम फोल्ड करेंगे और प्रेस करके बिल्कुल तय बैठा लेंगे। ये देखें, अब हम जिप रख कर इधर लगा लेंगे। यहाँ से इस तरह से फोल्ड करके हम इसको बहुत अच्छे से लगाएंगे।
ये देखें कितना अच्छे से हमारा राउंड नेक ये देखें फ्रिल वाला तैयार हो गया है इतनी खूबसूरती के साथ। अब हम इसकी नीचे वाली घघरी लगाएंगे और मैं वो बताऊंगी कि हमने किस तरह से लगानी है। ये हमने बॉक्स प्लेट बनानी है, वो मैं आपको बताती हूँ। ये हमने 2-2 इंच पर मार्किंग कर लेनी है। यहाँ से हमने 2 इंच छोड़कर इधर मार्किंग करनी है। इधर मार्किंग कर लूँगी, एक हम इधर 2 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। इस तरह से हमने 2-2 इंच पर मार्किंग कर लेनी है, बिल्कुल बराबर। अब हमने ये वाली प्लेट्स उठाकर इधर ले जानी है, इस तरह से इधर इस मार्किंग तक, इस तरह से। और ये वाली जो है उठाकर इधर ले आनी है, बिल्कुल इसके साथ मिला देना है इस तरह से। ये देखें ये हमारी एक प्लेट बन गई है। इसे हम बॉक्स प्लेट कहते हैं। इधर मैं पिन लगा दूंगी। ये हमारी एक मुकम्मल हुई। अब ये जो है ये हमने उठाकर इधर ले जानी है इस तरह से। इसको हमने इसके साथ मिला देना है इस तरह से। आप 3-3 इंच की बनाना चाहें तो 3-3 इंच की भी बना सकते हैं। जितनी आपको अच्छी लगे आप उतनी बना लें, उतना कपड़ा ज़ाफी रख लें। ये देखें, और इसको हमने उठा के इधर ले आना है इस तरह से। इसको भी हम इधर पिन अप कर देंगे, इसको भी इधर पिन अप कर दें। ये देखें ये हमारी प्रॉपर फ्रॉक तैयार हो गई है। इधर जो है ये मैंने बेल्ट सब बना के लगाया है, ये मैंने कोई बुकरम वगैरह नहीं दिया। इसको मैंने कपड़े को बिल्कुल सीधा कटिंग किया और इसको डबल करके दोनों साइडों पे पाइपिंग लगा दी और इधर लगा दिया। इस पे आप बटन लगाना चाहें तो बटन भी लगा सकते हैं ब्लैक कलर के, अगर कोई फ्लावर्स वगैरह लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं। मेरे पास टाइम शार्ट था इसलिए नहीं दिखा सकी।
तो ये देखिए मैंने स्लीव के आगे भी फ्रिल बनाकर लगा दी है और नीचे मैं फोल्ड कर दूंगी। अगर लेस लगानी हुई ब्लैक कलर की शटल की सिंपल सी लगा देंगे, अगर ना लगानी हुई तो इसी तरह से इसको फोल्ड कर देंगे। ये देखिए कितनी अच्छे फ्रॉक तैयार हो। व्यूअर्स कमेंट्स बॉक्स में बताया करें कि आपको किस तरह की वीडियो पसंद है, किस तरह की वीडियो लेकर आए। मिलेंगे किसी नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।